नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको दिल से स्वागत करता हूं। तो आप सब लोग कैसे हैं मुझे जरूर कमेंट करना। और आज का जो वीडियोस है वो टोटली एक टू व्हीलर बनाने वाला कंपनी के बारे में। देखिए, टू व्हीलर इंडस्ट्रीज में अगर देखेंगे तो बजाज ऑटो है, आइशर मोटर है, हीरो मोटोको है, टीवीएस मोटर है। तो इस तरीके से कुछ कंपनी का नाम आपको देखने को मिलेगा। और इंडिया के सबसे पॉपुलर कंपनी के बारे में आज बात करूंगा, जो देखा जाए तो सिर्फ टू व्हीलर इंडस्ट्रीज से अगर कंपेयर करेंगे तो इंडिया के नंबर वन कंपनी बनेगा हीरो मोटोको। क्योंकि आप आप अगर कंपैरिजन देखें तो आपको नंबर वन दिखेगा आइशर मोटर, क्योंकि आइशर मोटर का सिर्फ मतलब अ, देखा जाए तो मार्केट कैप के हिसाब से आइशर मोटर नंबर वन है। और आइशर मोटर नंबर वन होने के पीछे कारण आप सभी जानते हैं, उसका सिर्फ अ, मतलब टू व्हीलर का बिजनेस नहीं है, वो हैवी व्हीकल्स भी बनाता है, जैसे ट्रक हो गया, जैसे बसेस हो गया। तो इस तरीके से प्रोडक्ट के ऊपर भी वो काम करते हैं। तो मैं सिर्फ टू व्हीलर इंडस्ट्रीज के बारे में बात करूं तो नंबर वन होगा हीरो मोटोको। तो आज मैं बात करूंगा हीरो मोटोको के ऊपर, क्योंकि क्योंकि बहुत बड़ा एक हीरो मोटोको ने डिसीजन लिया और उस डिसीजन देखा जाए तो दो तरीके से डिसीजन हो गया। तो एक खराब न्यूज भी है, एक गुड न्यूज भी है, एक बैड न्यूज भी है। तो गुड न्यूज और बैड न्यूज क्या है और आप एज ए शेयर होल्डर है तो आपके लिए कौन सा न्यूज है, गुड है कि बैड है, तो उसके ऊपर बात करूंगा। तो वीडियो को पूरा देखना, बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो देर किस बात की, अभी जाके सब्सक्राइब करिए, क्योंकि बहुत सारा इंटरेस्टिंग डेटा आपको इसी चैनल के माध्यम से मिलता रहेंगे। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। और हाँ, एक चीज तो मैं बोलना ही भूल गया, आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे आप अगर ज्वाइन नहीं हुआ तो आपको बहुत कुछ मिस हो रहा है। आप बहुत कुछ मतलब पैसा कमाने का जो मतलब डेली बेसिस पैसा कमाने का जो फॉर्मूला है वो वहाँ पे दिया जाता है। जाकर एक बार चेकआउट तो करिए, तभी आपको पता चलेगा कि मैं क्यों इस, इतने बार टेलीग्राम को ज्वाइन करने के लिए बोल रहा हूँ। तो तो देखिए, कंपनी का एक बार वेबसाइट विजिट करना, तभी आपको बहुत सारी चीज़ देखने को मिलेगा। देखिए, कंपनी के वेबसाइट विजिट करने से अच्छा है, आप सभी जानते हैं हीरो मोटोकॉर्प के कौन सा कौन सा बाइक्स है, कौन सा कौन सा स्कूटर है, तो वो तो आप जानते हैं। तो मैं इसीलिए विजिट करने के लिए बोलूँगा क्योंकि कंपनी का जो स्ट्रेंथ है, कंपनी का जो बिजनेस मॉडल्स है, वो कंपनी किस तरीके से काम कर रहा है, उसका एक अंदाजा आपको लग जाएगा। तो चलो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। देखिए, नंबर वन है कंपनी, मैं पहले ही बता चुका हूँ कंपनी नंबर वन है। हमेशा आपका नंबर वन दिखेगा क्या नहीं दिखेगा वो तो पता नहीं, मगर अभी फिलहाल के लिए नंबर वन है। कंपनी सिर्फ इंडिया में नहीं, फोर्टी प्लस कंट्रीज में माल बेचते हैं, फोर्टी प्लस कंट्रीज में। तो सोचिए, ये भी तो एक स्ट्रेंथ है कंपनी का। और हंड्रेड मिलियन भी क्रॉस कर चुके हैं इसका। यहाँ पे देखिए, जो कस्टमर है, कस्टमर बेसिस भी देखिए हंड्रेड मिलियन।
तो सोचिए कितना बड़ा कस्टमर कैप्चर करके रखा है कंपनी ने। और ये थर्टी सेवन ईयर्स का इसका एक्सीलेंट एक्सपीरियंस भी कंपनी के पास है। ऑब्वियसली नाइनटीन एटी फाइव से कंपनी स्टार्ट हुआ था, तो बहुत बड़ा एक्सपीरियंस भी कंपनी के पास होगा। और कस्टमर टच पॉइंट मतलब कंपनी का जो सर्विस सेंटर होते हैं और कंपनी टोटल नाइन थाउजेंड से भी ज़्यादा इसका टच पॉइंट है। कितना बड़ी बात है, आप कस्टमर टच पॉइंट भी है। मतलब टच पॉइंट मतलब सिर्फ सर्विस सेंटर मत समझ लेना, जितने बड़े इसका आ, मतलब आ, गाड़ी बेचने का जो शोरूम्स होता है वो शोरूम्स आप बोल सकते हैं करीबन नाइन थाउजेंड प्लस है। तो एक अंदाजा आपको यहाँ से मिल गया कि इस अंदाजा आपको मिलाने के लिए मैं वेबसाइट को आपको विजिट करने के लिए बोला। देखिए अभी कंपनी ने क्या डिसीजन किया वो चलो आपको दिखा देता हूँ। तो मैं दिग्गज वेबसाइट the economy times के ऊपर आ चुका हूँ। आप इस न्यूज़ साइट के ऊपर जा सकते हैं, इस डेटा को देख सकते हैं। तो मैं जरूर थैंकफुल हूँ इस साइट के ऊपर अच्छा खासा एक न्यूज पब्लिश किया। तो देखिए यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि Hero MotoCorp hikes price for the third time this financial year, motorcycle to get यहाँ पे देखिए dearer by up to one thousand rupees. मतलब हर गाड़ी में, मतलब हर हर सॉरी हर बाइक्स में, वो बाइक्स भी हो सकते हैं, वो स्कूटर भी हो सकते हैं। तो इसका जितने सारे टू व्हीलर्स है उनमें हजार रुपया करके आपको ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा। मतलब ज़्यादा पैसा अभी आपको कोई भी बाइक्स खरीदने जाएंगे तो आपको हजार रुपया देना पड़ेगा। तो मैं पहले ही बता चुका हूँ, एक गुड न्यूज़ है, एक बैड न्यूज़ है। तो बैड न्यूज़ किसका होगा और गुड न्यूज़ किसका होगा? तो देखिए बहुत सारे लोगों के मन में कंफ्यूजन है, सर ने तो बता दिया बैड न्यूज़ गुड न्यूज़ है, कौन सा बैड न्यूज़ है। देखिए आप अगर बाइक खरीदने जाएंगे हीरो मोटोकॉर्प का तो आपको हजार रुपया ज़्यादा देना पड़ेगा। तो ऑब्वियसली कस्टमर बेसिस से आप सोचेंगे तो ऑब्वियसली बैड न्यूज़ है आपको, क्योंकि आपको ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा। और एज ए इन्वेस्टर, इन्वेस्टर के लिए गुड न्यूज़ है। आप कहेंगे सर यहाँ पे पैसा ज़्यादा बढ़ाया जा रहा है तो कंपनी के ऊपर तो और भी प्रेशर आएगा, तो आप कह रहे हैं कि कि कंपनी का इन्वेस्टर का गुड न्यूज़ है। हाँ बिल्कुल गुड न्यूज़ है। देखिए मैं आपको एक एक सीधा सा सिंपल सा एग्जांपल दे रहा हूँ। मान के चलिए आपने पांच गाड़ियां बेचा और जिसका प्राइस था, मान पांच प्रोडक्ट बेचा जिसका प्राइस था करीबन करीबन हजार रुपीज। मैं आपको एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, तो कितना होगा पांच हजार रुपीज। चलो ठीक ठाक है। आपका दोस्त दो गाड़ी दो प्रोडक्ट बेचा और उन्होंने कि, कितने करके बेचा, उन्होंने बेचा यहाँ पे तीन हजार करके, तो यहाँ पे कितना होगा छह हजार। तो आप कहेंगे क्या सर मैंने तो माल बेचा ज़्यादा बेचा था तो मुझे ज़्यादा प्रॉफिट होना चाहिए था, मेरे दोस्त ने तो बहुत कम बेचा, मेरे से भी आधा बेचा, तो फिर भी उसका ज़्यादा है। देखिए यही तो फर्क है, यही तो मैं आपको बताना चाहता हूँ। एज ए इन्वेस्टर का फायदा कहाँ पे होगा? इन्वेस्टर का फायदा होगा देखिए कंपनी का बैलेंस शीट, कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस, इस तरीके से चीज देखकर तो लोग निवेश कहाँ से क्यों करते हैं कंपनी के ऊपर। कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस देखकर ही, कंपनी का फंडामेंटली फाइनेंशियली ग्रोथ देखकर ही निवेश करते हैं। तो कंपनी का अगर मार्जिन बढ़ेगा, कंपनी का प्रॉफिटेबल मार्जिन बढ़ेगा, तो कंपनी का फायदा तो होगा ही। तो हाँ आप कहेंगे सर कस्टमर के पॉइंट के हिसाब से तो लॉसेस है। हाँ बिल्कुल, कस्टमर अगर माल खरीदने जाएंगे तो उसको हजार रुपया ज्यादा देना पड़ेगा।
तो देखिए आज अगर मान के चलिए आप पाँच साल पीछे चले जाइए, जो गाड़ी का प्राइस जितना था आज, मतलब सॉरी दस साल पीछे चले जाइए, दस पंद्रह बीस साल तक पीछे चले जाइए, हीरो का हीरो हीरो होंडा एक साथ था, तो हीरो हीरो और होंडा एक साथ आ, मतलब आ, एक साथ काम कर रहे थे। तो तब इस हीरो का जो स्प्लेंडर स्प्लेंडर जो गाड़ी है तो वो कितने साल पुराना है, क्या अभी शोरूम में जाकर आप कहेंगे सर मुझे स्प्लेंडर दीजिए, आपको मिलेगा क्या? बिल्कुल भी नहीं। तो तब उस स्प्लेंडर का जो प्राइस था आज उसका प्रोडक्ट नहीं मिलेगा, तो अल्टरनेट आपको प्रोडक्ट मिल जाएगा, मगर उससे भी ज़्यादा आपको प्राइस देना पड़ेगा, क्योंकि हर टाइम में जो वैल्यूएशन है, प्रोडक्ट का वैल्यूएशन है वो बढ़ते जाते हैं, तो इसलिए इस तरीके से प्राइस हमेशा बढ़ेगा। तो देखिए हजार रुपया कोई देने से मतलब कोई उसको लगेगा ही नहीं, क्योंकि लोग जब गाड़ी खरीदते जाएंगे ना उसको हजार रुपया ऐड मान के चले कोई भी गाड़ी खरीदने गया उसको सिक्सटी थ्री थाउजेंड रुपीज उसको पड़ेगा, मान के चले कोई भी बाइक खरीदने गया तो उसमें से ऐड करके हजार रुपया ऐड करके उसको सिक्सटी फोर थाउजेंड में बोल देगा ना, तो उसको कुछ फर्क भी नहीं पड़ेगा, उसको कुछ पता भी नहीं चलेगा। तो एज ए इन्वेस्टर का ही फायदा होगा। हाँ, आप कस्टमर का भी लॉसेस नहीं होगा। तो थोड़ा सा मुझे <laughs> बैड न्यूज़ लगा तो इसलिए मैं आपके साथ बताया। तो यहाँ पे कुछ बैड न्यूज़ नहीं है, थोड़ा सा तो इम्पैक्ट दिखेगा। अगर जितने सारे लोगों के मन में चलो आ जाएगा हजार रुपया बढ़ा दिया तो बहुत कुछ हो जाएगा, ऐसे बिल्कुल मत सोचना, क्योंकि इस तरीके से पहले भी बड़ा मतलब बढ़ा दिया गया था। आप देख सकते हैं पहले भी दो बार हाइक किया गया था और बहुत ज़्यादा हाइक किया गया था। आप देख सकते हैं मैं इसके ऊपर भी वीडियो बना के दिया था आपको कि जो प्राइस है थ्री थाउजेंड रुपीज़ कंपनी ने बढ़ाया था फर्स्ट जुलाई में और टू थाउजेंड रुपीज़ बढ़ाया था फर्स्ट मतलब फिफ्थ अप्रैल में। मतलब पहले भी आ, मतलब कुल मिलाकर छः हजार रुपये सिक्स के रुपीज़ इसी साल में बढ़ा दिया गया। तो देखिए कस्टमर का क्या घंटा फर्क पड़ा, कस्टमर अभी भी माल खरीद रहे हैं, ज़्यादा भी माल खरीद रहे हैं और फ्यूचर में भी माल खरीदारी करेंगे, उसको प्राइस से कुछ लेना देना नहीं है। हाँ, थोड़ा सा इंपैक्ट दिखेगा कुछ दिनों के लिए, उसके बाद फिर से नॉर्मल हो जाएगा। इसका फायदा हमेशा इन्वेस्टर का होगा, क्योंकि देखिए मार्जिन नहीं, मतलब अगर प्राइस नहीं बढ़ाएगा तो कंपनी का मार्जिन घट जाएगा, और मार्जिन घटने का मतलब आप सब जानते ही हैं स्टॉक में जबरदस्त गिरावट भी देखने को मिल सकता है। तो अभी चले आते हैं मेन मुद्दा के ऊपर, कंपनी के ऊपर कितना स्ट्रेंथ है वो आपको बता दूं। देखिए कंपनी में अभी देखा जाए तो सेल्स ग्रोथ, प्रॉफिट ग्रोथ कितना देखे डाउन है। क्यों? कंपनी का मार्जिन तो घट रहा है ना, इसीलिए कंपनी को मार्जिन बढ़ाने के लिए कंपनी का प्राइस बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि हर रॉ मटेरियल्स का खर्चा बढ़ रहा है, डॉलर के प्राइस बढ़ रहा है, तो डॉलर के प्राइस बढ़ जाने से कंपनी का तो ही लॉस होना, क्योंकि कंपनी को रॉ मटेरियल्स जो है बाहर की कंट्री से ले आना पड़ता है, तो उसको डॉलर से ज़्यादा पेमेंट करना पड़ रहा है, तो उसका जो कॉस्टिंग है वो ज़्यादा बढ़ जा रहा है। तो मैं जरूर कहूँगा इस कंपनी के ऊपर भरोसा रखना और इस कंपनी के ऊपर लॉन्ग टर्म विजन के लिए रहना, क्योंकि अभी आपको शायद वो कंपनी प्रॉफिट नहीं दे रहा है, फ्यूचर में अच्छा खासा प्रॉफिट देने का पॉसिबिलिटी जरूर होगा, क्योंकि कंपनी इंडिया के सेकेंड लार्जेस्ट कंपनी आपको यहाँ पे दिखेगा, और मेरे हिसाब से कंपनी इंडिया के नंबर वन कंपनी है, उसका मार्केट कैप के हिसाब से नहीं, उसका इंडस्ट्रीज के हिसाब से। तो अगर इस कंपनी के इन्वेस्टर के बारे में बात करूँ तो इन्वेस्टर देखेंगे तो प्रोमोटर के भी होल्डिंग अच्छा खासा है, F I S, D I S, public, हर कोई इसको इसके ऊपर इन्वेस्टमेंट करना चाहता है। तो आप कहेंगे सर इसमें तो रिटर्न नहीं मिला, तो तो ऐसे अगर सोचता तो प्रोमोटर कब निकल, सॉरी एफ I S और डी I S कब निकल जाते। फिर भी देखिए एफ I S ने डी I S ने क्या किया, नाइनटीन परसेंट इन्वेस्टमेंट था, अभी ट्वेंटी फाइव परसेंट कर चुके हैं। इसका मतलब हिस्सेदारी अभी भी मतलब बने हुए हैं, अभी भी टिके हुए हैं कंपनी के ऊपर। तो मैं जरूर कहूंगा इस कंपनी के ऊपर फोकस रखिए। बहुत सारे कंपनीज ऐसे भी होते हैं बहुत टाइम तक एक ही रेंज में चलते हैं और जब जब उस कंपनी के ऊपर तेजी होना स्टार्ट होता है तब वो रुकते नहीं। तो I T C अब देख लेना, बहुत सालों तक लोगों ने मुझे तो क्वेश्चन कर करके मतलब थक चुके थे। मैं जितने बार I T C के ऊपर वीडियो बना कर दिया था तब भी मैं बताया था कि कंपनी के ऊपर पेशेंट के साथ बने रही है, कंपनी एक ना एक दिन आपको अच्छा खासा रिटर्न देगा। आज आप देखिए I T C किस तरीके से भाग रहा है, कंटिन्यूअसली हाई करते जा रहा है। आप इसके चार्ट पैटर्न देखेंगे कि हीरो मोटोकॉर्प को देखिए यहाँ पे एक ट्रायंगल पैटर्न जैसे बन रहा है। इस ट्रायंगल पैटर्न के हिसाब से मेरे हिसाब से एक ही रेंज में अभी काम हो रहा है। तो इस रेंज के अंदर अगर काम होने के बाद जब ब्रेकआउट होगा, अगर अपर लेवल में ब्रेकआउट हुआ तो एक नया मोमेंटम देखने को मिलेगा, अगर लोअर लेवल में ब्रेकआउट हुआ तो एक फिर से लो लेवल आ सकते हैं। तो अभी क्या कहाँ पे आएगा कहाँ पे जाएगा वो अलग बात है। एज ए इन्वेस्टर आपको इस कंपनी के ऊपर निवेश करना है तो आपको जब सस्ते में मिले तो वैल्यूएशन जब सस्ते में मिले तभी निवेश करना। मैं आपको हमेशा बता रहा हूँ एज ए स्मार्ट इन्वेस्टर होना, मतलब स्मार्ट इन्वेस्टर बनना चाहते हैं, एज ए प्रोफेशनल इन्वेस्टर बनना चाहते हैं तो आपको हमेशा अच्छे कंपनी सस्ते दामों में खरीदना चाहिए। ये नहीं कि अच्छे कंपनी ज़्यादा दामों में हाई मतलब हाई प्राइस में हो, वैल्यूएशन के हिसाब से सस्ते होना चाहिए। तो अभी इस कंपनी का वैल्यूएशन के हिसाब से मुझे थोड़ा सा थोड़ा सा वैल्यूएशन मतलब सस्ते में तो जरूर दिखा। तो अभी आपको मौका मिल रहा है तो इस कंपनी के ऊपर कुछ डिसीजन लेने का। तो बाकी आप स्मार्ट इन्वेस्टर हैं, आपको सब कुछ पता है, तो आप उसके हिसाब से डिसीजन लीजिए। तो आशा करता हूँ सारे जानकारी आपको मिल चुका है। ये वीडियो टोटली एजुकेशन पर्पस में था, तो यहाँ पे कोई बाई सेल रिकमेंडेशन नहीं था। तो आशा करता हूँ इसी तरीके से वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।